Hello friends, Beenam's Official में आपका स्वागत है। आज हम पालक आलू बनाएँगे। उसके लिए पहले दो चम्मच तेल डाल लेंगे, फिर थोड़ा सा मेथी, फिर लहसुन कटा हुआ और हरा मिर्च कटा हुआ। थोड़े से सूखे लाल मिर्च भी डाल देंगे, इससे इसका फ्लेवर अच्छा आता है, कलर भी अच्छा बना रहता है। ये जब हमारा गोल्डन कलर का लहसुन हो जाएगा तक इसको भूनेंगे, फिर प्याज इसी में ऐड कर देंगे। एक प्याज को हम पतला पतला काट लिए हैं, बड़ा प्याज था। इसको भी हल्का सॉल्टे कर लेंगे। थोड़ा सा हींग ऐड कर दिए हैं। साग में तो हींग बहुत ज़रूरी होता है डालना, इसलिए हींग थोड़ा लेट से डाले हैं क्योंकि वो पहले डालने पे जल जाता है। प्याज और लहसुन भुन जाएगा तो फिर इसी में हल्दी ऐड कर लेंगे एक चम्मच। थोड़ा सा नमक एक चम्मच स्वाद के अनुसार। अपनी सब्ज़ी की क्वांटिटी के अनुसार आप नमक डालिएगा। और पालक को हम पहले ही ब्लांच करके उसको प्यूरी बना लिए थे पालक की, और उसको इसमें ऐड करेंगे। इससे हमारा आलू मटर का कलर बहुत ही प्यारा बन के आएगा, एकदम हरी भरी सब्ज़ी बनेगी। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। हम पहले ही इसको ब्लांच कर लिए थे, धुल के साफ़ करके, जैसे पालक पनीर में हम बनाते हैं उसी तरह से हम साग को अच्छे से बारीक फाइन पेस्ट बना लिए थे। और उसको आलू और मटर के साथ है बनाने पे बहुत ही अच्छी और टेस्टी सब्ज़ी भी बनती है, हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। और साग बहुत ही, ये आलू और साग बहुत अच्छा बन के तैयार होगा। देखिए एक कटोरी आलू इसी में ऐड किए हैं, आधा कटोरी मटर, क्योंकि बच्चे तो केवल साग खाना पसंद नहीं करेंगे, आलू मटर के साथ ये साग का पेस्ट बन गया है इसलिए उन्हें भी पसंद आएगा और वो भी इसे बड़े मज़े से खाएंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है हमारी सब्ज़ी का। थोड़ा सा इसमें एक करछल पानी या दो चम्मच पानी ऐड कर लेंगे ताकि हमारा आलू और मटर अच्छे से पक जाए और साग भी पक जाए। इसको बीच बीच में हम चलाते रहेंगे, लिड लगा देंगे थोड़ी देर के लिए, फिर ओपन करके चलाते रहेंगे इसको बीच बीच में। आप आलू पालक तो बहुत बनाए होंगे पर इस तरह से नहीं बनाए होंगे। देखिए कितना अच्छा हमारा सब्जी बन के तैयार हुआ है।
एकदम हरा ही है, इसका कलर बिल्कुल चेंज नहीं हुआ है सब्ज़ी का। कितना प्यारा इसमें लास्ट में थोड़ा सा बटर ऐड कर लेंगे। इसको मक्के की रोटी, पराठा किसी भी चीज़ के साथ आप खा सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं। और इस तरह से आप एक बार पालक आलू मटर ज़रूर बनाइएगा। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बन के तैयार हुई है, उतनी ही खूबसूरत। अगर हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और कमेंट में बताइएगा कि हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। कमेंट करके हमको बताइएगा ज़रूर। Thanks for watching.